नमस्कार, मैं रचना पटारे Mausam Darpan में आपका स्वागत करती हूँ। चलिए जानते हैं आज के मौसम का पूर्वानुमान। सूर्य इन दिनों आग का गोला बना हुआ है, जिसकी तपन से घरों से निकलना भी मुश्किल हो रहा है। गर्म लू के थपेड़ों से बचने के लिए लोग छाता या गमछा लेकर ही घर से निकलना पसंद कर रहे हैं। उत्तर भारत के कुछ हिस्सों में आंधी के साथ बूंदाबांदी भी देखने को मिली, जिससे तापमान में गिरावट दर्ज की गई। पूर्वोत्तर राज्यों में प्रचंड गर्मी से लोग परेशान नजर आए। दक्षिण भारत में भी तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से ऊपर पहुंच गया। भारतीय मौसम विभाग ने देश के कई इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। आईएमडी के मुताबिक पूर्वी भारत में बिजली और तेज हवाओं और बादलों की गरज के साथ भारी बारिश की संभावना है। 26 अप्रैल तक पूर्वोत्तर भारत में भी इसी तरह के हालात बने रहने की आशंका है। सिक्किम में भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। 24 अप्रैल तक आसाम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में भी भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी है। आईएमडी के मुताबिक अगले पाँच दिनों के दौरान छत्तीसगढ़ और ओडिशा में गरज, बिजली और तेज हवाओं के साथ छिटपुट बारिश होने की संभावना जताई है। विदर्भ और गंगीय पश्चिम बंगाल में भी अगले दो दिनों के दौरान गरज के साथ छींटे, बिजली गिरने और तेज हवाओं के साथ छिटपुट बारिश देखने को मिलेगी। इस बीच बिहार और झारखंड में भी अगले 24 घंटों के दौरान छिटपुट बारिश दर्ज की जाएगी। आईएमडी ने यह भी चेतावनी दी कि आज झारखंड और ओडिशा में ओलावृष्टि होने की संभावना बनी रहेगी। आईएमडी के मुताबिक दो दिनों के दौरान जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश और अगले 24 घंटों के दौरान उत्तराखंड में भी गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। एक ताज़ा कमजोर पश्चिमी विक्षोभ 24 अप्रैल की रात से पश्चिमी हिमालयी क्षेत्र को प्रभावित कर रहा है। इसके प्रभाव से 25 और 26 अप्रैल को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बल्तिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में अलग अलग स्थानों पर गरज के साथ छिटपुट बारिश, बिजली गिरने की संभावना है। अगले पाँच दिनों के दौरान केरल, माहे, तमिलनाडु, पुदुच्चेरी, कराईकल, कर्नाटक, तटीय आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी गरज के साथ छिटपुट बारिश का प्रकोप देखने को मिलेगा। वहीं एनसीआर दिल्ली की बात करें तो दिल्ली एक बार फिर भीषण गर्मी का सामना कर सकती है। अगले हफ्ते यहाँ का पारा चौवालीस डिग्री सेल्सियस तक पहुँचने का पूर्वानुमान लगाया गया है। बिहार के कुछ जिलों में बारिश हो रही है। झारखंड की राजधानी रांची में बादल छाए हुए हैं। वहीं कर्नाटक, दक्षिण कोंकण और गोवा, मध्य महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर, लद्दाख और हिमाचल प्रदेश, सिक्किम इन स्थानों पर हल्की बारिश के साथ एक या दो स्थानों पर मध्यम बारिश हो सकती है। ओडिशा, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना में एक या दो जगहों पर हल्की बारिश की संभावना है। गुजरात और दक्षिण पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक या दो स्थानों पर लू की स्थिति संभव है। अगले 24 घंटों के दौरान छत्तीसगढ़ और असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ हिस्सों में मध्यम हवाओं के साथ बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। अरुणाचल प्रदेश और तेलंगाना के अलग अलग हिस्सों में भी तेज हवाओं के साथ हल्के से मध्यम बारिश दर्ज हो सकती है। जम्मू कश्मीर, लक्षद्वीप और सिक्किम के कुछ हिस्सों में हल्के से मध्यम बारिश दर्ज हुई है। हिमाचल प्रदेश, ओडिशा, गंगीय पश्चिम बंगाल, तेलंगाना, मराठवाड़ा और कर्नाटक में छिटपुट वर्षा हुई। देश के कई हिस्सों में कल लू नहीं चली। पिछले 24 घंटों के दौरान पूर्वोत्तर भारत, केरल के कुछ हिस्सों के साथ साथ तमिलनाडु और मध्य महाराष्ट्र में हल्के से मध्यम बारिश दर्ज हुई है। कुछ स्थानों पर भारी बारिश भी हुई है।
वहीं अगले पाँच दिनों के दौरान इन राज्यों में लू की स्थिति बनी रहेगी। गुजरात के अलग अलग हिस्सों में लू की स्थिति बनी रहेगी और 26 अप्रैल तक दक्षिण पश्चिम उत्तर प्रदेश, दक्षिण पूर्वी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान और विदर्भ में लू की स्थिति नजर आएगी। मध्य प्रदेश के मौसम को प्रभावित करने वाले चार सिस्टम फिलहाल सक्रिय है। पूर्व उत्तर हिस्से में एक चक्रवाती हवा का क्षेत्र बना हुआ है। विदर्भ और तेलंगाना तक एक ट्रफ रेखा गुजरती नजर आ रही है। इससे मध्य प्रदेश के कई स्थानों पर बादल छाए रहेंगे। इसके साथ ही कुछ हिस्सों में हल्की बारिश भी होगी। बिहार में एक बार फिर हीटवेव का खतरा नजर आने लगा है। अगले 24 घंटों में 21 जिलों में बारिश के बाद अचानक से बदला हवा का रुख परेशानी भरा है। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों के दौरान यहाँ पे हीटवेव का खतरा बढ़ने की संभावना जताई है। वहीं महाराष्ट्र की बात करें तो राज्य में पिछले कुछ दिनों से बादल छाए रहने और हल्की बारिश के साथ गर्म और उमस भरे मौसम का सामना करना पड़ रहा है। इस बीच भारतीय मौसम विभाग के ताज़ा पूर्वानुमान के अनुसार राज्य के कई हिस्सों में गर्मी से राहत की कोई उम्मीद नहीं। मुंबई, नासिक, औरंगाबाद के कई जिलों में साफ मौसम और धूप के कारण तापमान में वृद्धि जारी रहेगी और गर्मी में काफ़ी वृद्धि होगी। वहीं पुणे और नागपुर समेत कई जगहों पर आसमान में बादल छाए रहने और हल्की बारिश की संभावना है। इसके अलावा अधिकांश शहरों में राज्य का वायु गुणवत्ता सूचकांक मध्यम या संतोषजनक श्रेणी में दर्ज किया गया है। स्काईमेट weather के अनुसार पिछले कुछ दिनों से महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में छिटपुट से लेकर छिटपुट बारिश की गतिविधियां जारी है। दरअसल दक्षिण मध्य महाराष्ट्र के कई जिलों जैसे सांगली, सातारा और कोल्हापुर में अप्रैल के दूसरे सप्ताह में अच्छी बारिश हुई है। हैदराबाद से मराठवाड़ा होते हुए आंतरिक कर्नाटक तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है। हमें अगले चार से पाँच दिनों के दौरान दक्षिण मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश की गतिविधियां जारी रहने की उम्मीद है। बारिश की ये गतिविधियां भारी नहीं होंगी, लेकिन इन जिलों के कुछ हिस्सों में जारी रहेंगी। ये premansoon बारिश ज़्यादातर देर दोपहर या शाम के घंटों के दौरान होगी। इन सभी क्षेत्रों में तापमान लगभग सामान्य रहने की संभावना है। उत्तरी मध्य महाराष्ट्र और उत्तरी कोकण और गोवा का मौसम लगभग शुष्क और गर्म रहेगा। उत्तर मध्य महाराष्ट्र और विदर्भ के कुछ हिस्सों में 48 घंटों के बाद लू चलने की संभावना है। मराठवाड़ा में छिटपुट हल्की बारिश दर्ज की गई है, लेकिन बारिश की ये गतिविधियां क्षेत्र में बारिश की कमी को दूर करने के लिए पर्याप्त नहीं है। मध्य महाराष्ट्र में सत्रह प्रतिशत की कमी है, हालांकि यह सामान्य बारिश की श्रेणी में है। हर साल की तरह इस साल भी महाराष्ट्र में लोगों को गर्मी का एहसास हो रहा है। महाराष्ट्र में तापमान दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हालांकि पिछले 24 घंटों में कोकण और अंदरूनी हिस्सों के कुछ हिस्सों में आंधी और ओलावृष्टि हुई है। इससे गर्मी के मौसम में लोगों को सुस्ती का एहसास हुआ है। आज कुछ जगहों पर ओलावृष्टि की संभावना है। पिछले 24 घंटों में कोकण और भीतरी इलाकों के कुछ हिस्सों में आंधी और ओलावृष्टि हुई है। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक राज्य के कुछ हिस्सों में गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि कुछ स्थानों पर ओलावृष्टि की संभावना है। हालांकि मौसम विभाग ने कुछ जिलों में तीन से पाँच दिनों तक लू चलने का अनुमान जताया है। मौसम विभाग के के एस हौसालिकर ने इसके बारे में ट्वीट किया, कल की बारिश ने पुणे क्षेत्र में न्यूनतम तापमान को कम कर दिया है। राज्य में मार्च के बाद से तापमान चरम पर है और इससे नागरिकों को कई समस्याएं हुई है। बढ़ती गर्मी का कहर जारी है। इसके अलावा राज्य के कुछ हिस्सों में बेमौसम बारिश हो रही है। कभी तेज बारिश तो कभी बेमौसम बारिश की अजीबोगरीब स्थिति से नागरिकों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस बीच मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक राज्य के कुछ हिस्सों में गरज के साथ हल्की बारिश की संभावना जताई है। खबर में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ देखते रहे Mausam Darpan. चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।